पूरे देश मेंुख्यालों पारा आज ज्यापन दियेह जा रहे हैं जिलादिकारी के मात्धम से राश्पति जी के नाम लाश्पती जी से अपील कर रहे हैं कि यह जो अगनी पत्योज नाई है यह यूवाव का भविश्य अंदिकार में लादेगी बिल्कुल इस देश में जो है कम से कम आर्मी एक ऐसी चीज है इसे तो कम से कम मत छेड़ो इस पर जो है सही विचार करके इन यूवाव को बठाके है और देश के बतेरे विश्य से क्या है उन्हें बठाके सही तरह से बनाई जाओ इसमें जो है संसोचन करके या जैसे भी होता हो लेकिन यूवाव का भविश्य अंदिकार में डाला जाओ एसकेम के नेत्रत तुम्हें आज तमाम प्रदर्शन किया जा रहा है हाली में बी कितना वक्त दिया सरकार को अगला कतम यह होगा कि हमारे राष्टे नेटर बैठके विचार कर रहे हैं और यह किसान अंदोलन जिस तरह से तेरे महीने पहले चलाए गया है उसी तरह से अंदोलन चलाना पड़ेगा यह हमारी मजबूरी है क्योंकि किसान की समझ्चा सारी ऐ युवाव भी हमारे साथ रहेगा मेरा नाम परवीन मलीक है उत्तर परदेश एंसिया रद्यक्स क्या कुछ मांगे हैं जिनको लेकर आज आप सडकों पर उतरे हैं देखिए हमारी मांग है जो युवाव के लिए नोंने के अगनी पत नाम के से जो योजना निकाली है जो च हमारे जाते हैं तो चार साल की देशना में के चार साल की कोई योजना देश में नहीं चलेगी फोज के साथ यह खिलवाड होने नहीं दिया जाएगा इसके लिए चाहे हमें आंदोलन करना पड़े अगला कदम तो जो भी हमारा से सुनेत तैह करेगा उसके बाद लेकिन जो था सब्सकार देख ही जाता है और कोई चीसान मजदूर कड्य उंपना पैट चित लोग टेक बना देना एक सवाल ये बताईए कि S.K.M. ने आज आवान किया था कई संगठन इसमें शामिल हुए हैं हाली में एक नया संगठन में बनाया है भारते किसान यूनियन आराजनेतिक च्या वो संगठन भी इस प्रदर्शन में शामिल है आज तो सरकार ने बनाया है संगठन उनका कोई है थोड़ी ना अगर वो विरोध करेंगे तो आज जो उनके जितने भी नेता है उनके पास में दुनिया पर की सिक्योटी है ठीक है एक-एक उनके जिने भी जिला ज़ने सब के पाइस सिक्यूर्टी जिस दिन वो विरॐध करेंगे सारी सिक्यूर्टी खतिम मोम उनकी दुकान बंड हो जाईए उघ्याख़ट इसमें बड़ी संख्या में महिलाएं भी मौझूद हैं मेरे पीछे आप देख सकते हैं तमाम महिलाएं जो हैं यहां पर मौझूद हो उनसे भी बातचीत करेंगे मैडम किस तरह से देखती हैं इस योजना को तो आप आप यह देखो देश का किस तरह से ना सोने लग रहा है क अभी तो किसाणों का वो मुद्दा ही खतम नहीं हुआ उसमें भी इनोंने जूट जांट बोलके सर्ची चल रही हैं भी तक तो उसमें भी लागूनी अब किसाणों के बच्चों के लिए अगनी पतला के रख दिया आप यह देखो कि पूरे देश में इस बात के लिए रो साल में क्या उनकी पैंसन है क्या भविस से हैं उनका ये बताओ उनकी तो जिंदकी बिल्कुल खराब हो जाएगी इस तरह से तो आज एसके हम के आवान पे आप तमाम लोग यहां प्रदिर्शन करने पहुचे हैं क्या आगला कदम होगा आपका इसके बाद अगर सरकार मां पैंशन मिल रही है भत्ते मिल रहे हैं सब कुछ मिल रहा है तो गरीब के बच्चे को किसान के बच्चे को जो आर्मी में जा सकता था उसके लिए इतनी बेरहम क्यों सरकार हमारे बच्चों को कुछ भी ना मिले ऐसा इन्होंने क्यों किया इसके खिलाफ हम धरने पर बैठे कहा जाएंगे बच्चे बताइए भीक मांगेंगे क्या करेंगे तो आपने देखा कि किसानों का एक कहना है कि पहले भी किसान आंदूलन हुआ और किसानों की जो मांगे थी वो पूरी नहीं हो पाई एमस्पी पर कानून नहीं बना और अब एक अगनी पतिस्कीम लागू हो रही है जिससे सीधे तोर पर नुखसान जो है वो किसानों के बेटों को होगा जिसको लेकर सेंद किसान मोर्चे का जो आवान किया गया था उसके आवान पर आज प्रदर्शन किया जा रहा है आने वाले समय में आंदूलन खड़ा करने की भी किसानों ने चेताव नीदी है शेजादाबित एटीवी भारत गाजियबाद